ऐमरत योजना के तयति हैं, सेंटर गौश्मन्ट के प्रिजक्ट के तयति हैं, बाल बहुन से लेके, बस टेंट से वाटते हुए, बारह सो मम से लेके, अठार Thai से प्राइपलाने, जो कि शहर के बर्साती पानी के लिमिका, निकासी के लिये डाली जा रही है, इसका जो पंपिंग स्टेशन है वो खैरफुर्ग के सामने पुलिस चोकी की पिछे बनाया जाएगा और इसकी जो निकासी होगी वो रंगोई नाले में की जाएगी जिससे एक तो शहर का पानी भी निकल जाएगा दूसरे वहां के आसपास के गाउं जैसे फूल का बज्य का इनको भी बरसाती पानी का फाइदा मिलेगा यह शुरू हो चुका है अब यह इसको प्रजेक्ट को कंप्लेशन अमने टार्गेट जो डेट देर रखिया हुई कर 30 दिसम्बर 2020 देर की और उमीद है कि उसे पहले हम टार्गेट डेट से पहले हम कावर करता है इसको तुसरा खलकती कलोनियों का खायरपूर का सारा अरिया कवर करेगा उसके इलावा भी हमने शेयर के दूसरी साड़ में जो रेलवे लैन के दूसरी साड़ में मेर बजार की तरफ है उसकी तरफ भी हमने एक प्रजेक्ट और त्यार कर रहे हैं जिसके लिए हमने कंसल्टन्ट हायर कर है पंजवाना की तरफ से अभी प्रजेक्ट शुरू हुआ है किसनी लागत है अभी जो यह अमरूत का प्रजेक्ट है यह लगव 10 क्रोड का है और जो शहर का बाकी शहर का है वो भी डिजाइन होना है तो अप्रोक्सिमेट हम मानते हैं कि 10-12 क्रोडर पर उसका भी प्रजेक् हैं और गाडियां जितने भी आती जाती थी सब में बहुत परशानी होती थी अब जो यह पानी के लिए सेवर लाइन डाली जा रही है इसके लिए इसका बहुत ज्यादा बैनिफिट मिलेगा अपने को दुकानों के आगे पानी नहीं खड़ा होएगा किसी को रागीर को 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 ली समसया नहीं होएगी इसका जो अरियाना सरकार ये जो कदम उठाया अरियाना सरकार नहीं हो बहुत अच्छा है जी से फायदा तो मिले घी बहुत फायदा मिलेगा बरसाथ का पानी नहीं बुकेगा रोगी केस्टमर पर Hampसी आजा सकेगा यह चीज़ें भी पहले क्या पानी दुकते आता था जी पानी दुकने सी वज़े से दुकान दारी खराब होती जी ऐसे हालाते अब आगे